जज से पूझ नहीं सकते, कलक्टर से पूझ नहीं सकते, परदान मुत्री से पूझ नहीं सकते, राष्टुती से पूझ नहीं सकते, सेना से पूझ नहीं सकते, पुलिस से पूझ नहीं सकते, सिपाई से पूझ नहीं सकते, अवलदार से पूझ नहीं सकते, बिधायक से तो पुछाएंगे पिर आप यह बता दिजी हम को किस से पुछेंगे आपी बताइए डिमोक्रेसी का मतलब हम किस से पूछेंगे अपनी गोहार कहा लगाये विंती कहा करें न्याय के लिए कहा जाएं आप इमार्ग बताईए ने साब हम तो पूछेंगे आप से ना तो न्या आजस्थान के सारे समय को सुनने का समय है खुद सुप्रिंग कूट की नियाइधीश ने कहा कि दबाव है वरन बताएं नियाइधीश वो जो चारो आये थे प्रांगन में आके पीसी किया तक प्रेस कांफरेंस किया था तो क्यों ही बता रहे हैं और प्रशांद बूशन जी कुछ भी ऐसा अपराध नहीं किया है जिसकी सजा उनको मिलनी चाहिए या सजा दिया दी जा रही है यह देने की कोशिस की जा रही है लेकिन प्रशांद बूशन ने कहा कि मैं माफी नहीं मांगूँ सबसे पहले तो प्रशांद बूशन जी कि इस खदम की हम सराहना करते हैं और उन्हें आश्वस्त करते हैं हमने पहले भी बयान दिया है और आप ने कवर किया है देश के नामचीन वकीलों ने उनके समर्थन में सुप्रिंग कोर्स के सामने परदर्शन किया था और कई नामचीन संगठनों ने जिसमें आपने डी ओएम संगठन का बैनर भी देखा उसने भी और कई संगठनों ने उसमें मेरा भी संगठन साथ में इंकिलूड है हम असल एक trend पिछले दिनों चला था और उससे पहले कि मैं उस trend के विशे में कुछ बताओं यह जरूर बताओंगा कि जो सम्मानित हमारे माननिये सुपरिंग कोड के हमारे जजेज हैं और वही लोग हैं जो चार जजज बाहरायते सुपरिंग कोड के प्रांगन में और मीडिया कर्मियों के समख चाकर कहा था गिर गिराते हुए कहा था कि देमोक्रेसी जो है वो खत्रे में है और हमारे उपर एक दबाव है और दबाव से जो वास्तविक निरने होते हैं सामाजिक निरने होते हैं समवैदानिक निरने होते हैं उसमें कहीं न कहीं बाधा उत्पन हो रही है इसलिए मैं जनता के सामने आया हूँ और मीडिया के माध्यम से आया हूँ कि इस दबाओ को कम करने का रास्ता निकाला जाए तो मैं उन्हीं तमाम सम्मानित जजों से पूछता हूँ कि आपको क्या वशक्ता परी थी वो कौन सा दबाओ था किसका दबाओ था क्यों आप मीडिया के सामने आये और क्या माननिये उच्तम नियायले के नियाइदीश और मुख नियाइदीश को अपनी बात जनता के सामने रखने का समवैदानिक अधिकार है या नहीं है प्रश नमबर एक यदि नहीं था तो उन्होंने असमवैदानिक काम क्यों किया और अगर है तो उन्हें अगर अभी वैक्ति की सोतंतरता है तो परशांत भूशन को क्यों नहीं आप पर दबाव किसका था ये तो देश को अब तक पता नहीं चला चार आये थे एक नहीं आये थे और चारों वरिष्ट थे उसमें एक रिटायर भी हो गए चिफ जस्टिस बनके दूसरे इस समय चिफ जस्टिस हैं तीसरे लाइन में हैं तो क्यों आपने जनता के समक्ष आकर ये कहा कि हमारे उपर एक दबाव है मानसिक या खुले शब्दों में पॉलिटीकल दबाव है राजनितिक दबाव तेके परशांद वूशन जी ने कोई ऐसे अप शब्दों का या किसी ऐसे आसमवैदानिक या अमर्यादित या आसमाजिक शब्दों का प्रयोग नहीं किया है उन्होंने एक बात कही है और वो बात केवल वो नहीं करें देश की बरी आबादी ये सवाल कर रही है कि आपके किसी भी आडर के अंदर जो बारदर्शिता होनी चाहिए समवैदानिक व्याक्षा जो होनी चाहिए वो दिख नहीं रही है कहीं न कहीं उस पर दबाव दिख रहा आपके आदेश आते जा रहे हैं इन रंतर अभी दो तीन करेंट की बात बता दूँए सुआधे दो तीन की बात है बिलकुल अभी आदुए गठना के एक फील्म एंडिश्टरी में गठना कट्ती यह ठीक है आप सुनवाई कर लेते हैं कियों करते हैं किया है वो मेरा सवाल है जितना पर ना जितनी ख्याती उससे प्राप्त से पचीस भुनी ख्याती पर दस साल पहले हम लोग उने प्राप्त कर रखी यह तो मीडिया ने उच्छाला ना शोशल मीडिया पर आईए और आप सर्च कीजिए जब उसे सो फेस्ट बुक और वाटसेप मार्केट में तब से हम लोगों का चेहरा लेकिन हमें तो न्याय नही सकते हैं क्या वेट रीयाँ का अप ये बताइए कोई परशासनिक प्दादीकारी अगरा असमभय्दानिक कारर कर रहा हो और वह जिला का सरवुच्च पद उसका हो समभडानिक पद है वो भी जाहे डिश्टिक जज ऑो हो यह केलेक्टर होzd या पुलिस कप्तान हों पुलिस कप्तान को ऐसा नहीं कि उसे भी आप गाली दे एक आम सिपाही को आप गाली दे सकते हैं क्या कहीं नहीं समभाइदानी का प्राद है या नहीं है तो बस यही चीज है लेकिन अगर वो गलत करता है तो लोग कहते हैं या नहीं कहते हैं यह फिर मे पूरा भारत देख रहा है विडेंस को पूरा भारत देख रहा साहब मैं वेक्तिकत कर रहा हूं मेरा नाम हाफिज गुलाम सरवर आउल इंडिया उनाइटेड मुस्लिम मोर्चा 2004 में मैंने पी आयल दाखिल किया सुपरिंग कोट में और पचीस बार गोहार कर चुका हूं चा और मेरा 16 साल हो गया मुकदमा नहीं सुन रहे आप से परशन करने का अधिकार नहीं ए तो फिट डिमोकरिसी नहीं है बिलकुल कहा जाएगा देमोकरिसी कओ प्रशांद भूशन जी तो दभ के बात कर रहे हैं सारे नियाए पिरिये लोगों को सारे वकीरों को सारे जजों क प्रशान भूशन जी के साथ खड़ा होना चाहिए ताक। प्रशान भूशन के साथ है यह बहुत बिचीतर प्रशन आपका है सरकार साथ है या विरोध में है यह भी देश जान रहा है और अगर सरकार साथ है इस समय तो मैं समझता हूं सरकार कि यह कदम तो सराहनी है यह कदम सराहनी हैं कि सरकार भी कहा रहें कि ने परशान भूशन को माफ करने का सबसे पहले तो आप किसी को मैंने पहले खोशित कर देने के आप रादी है उसने गल्टी की है फिर गारे चल भी माफी मांग अब वो कह रहा है मैंने गल्टी ही नहीं किया है साहब तो मैं माफी क्यों मांगूं आपको यह कहना चाहिए कि नहीं यह गल्ट नहीं आप सरकार को मतलब सरकार पहली वार कोई काम जनता के आवाज पर कर रही है वह नहीं आवाज तो बहुत उठी है देश में वो आवाज जिसको आप कैमरे से बाहर हैं उनकी आवाज यही है के पार दरशिता होनी चाहिए नियाएक विवस्था में भी चार अस्तंब में नियाएक बाली का वो अस्तंब है जहां जाकर सब कुछ अटक जाता और ठहर जाता तो सर देश में को पहली वार तुलाए ओरा संस्ताओं का यूज तो क्या है सरकारों ने अरहा है कहा है रिटायर होंगे तो यही जजज सहाब हमारे जो है किताब लिखेंगे रुकिए मैं बताता हूं यही जजज सहाब जब रिटायर होंगे तब किताब लिखेंगे मेरे साथ आइसी घटना घटी थी मैंने यह फैसला दबाव में दिया तया यह भी इतिहास है इमर्जेंजी का कम दोर आप याद कीजिए कि उस समय भी जो जजेज थे उन्होंने जो बात है वो गवालियर का मुक अगर देंगे तो वो इतिहास के पन्नों में अमर होगा और यदि रिटायर होने के बाद आप मोटी मोटी किताब लिखेंगे अपने असमरन को एकतरित करेंगे तो उसको पढ़ने के लिए भारत के लोगों कोई पास अब बहुत समय नहीं है भारतिय समाज का एक ऐसा पार है जिस पर सदैब हम लोग बोलते रहते हैं यह हमारी विलंबना है कि नियाय के लिए भी किसी को नियाय दिलाने के लिए भी उसका सौजातिय होना अगर अनिवार्ज हो तो यह नियाय दिलाना नहीं है कोई मुस्लिम वेक्टिम के लिए अगर मैं खड़ा होता हूं तो मैं मैं नियाय के साथ खड़ा नहीं हमय जाती और धर्म के साथ खड़ा हूं हमें क vari के साथ और नियाय के साथ खड़ा हने का अर्थ है के वह aish tě है कि obc है कि मुस्लिम है कि अपर है कि ब्रह्मन नहीं देखा जाना चाहिए आकर वन नमबर आजाएगा हमारा काना कि हम हिंदू, मुस्लिम, सीख, हिसाई अगरे पिछले जैन पर सब हैं लेकिन न्याय के साथ अगर खड़े हैं तब तो ठीक है वरना हम स्वेम अपराद को बढ़ावा देने वाले अन्याय को बढ़ावा देने वाले बनेंगे और हैं